मेरे प्रिय दोस्तों, आज फिर से I T I GYAN tube में आपको स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने देखेंगे कि आपको जो BARC के ही एक भाग है D C S E M, ठीक है, D C S E M जो इसमें आपको वैकेंसी निकल के आई है, जो B.tech diploma I T I वाले के लिए वैकेंसी है, जिसमें आप यहाँ जो देख रहे हैं इसके इम्पोर्टेंट जो वैकेंसी है जहाँ का वह आप उसके बारे में थोड़ा सा आप देख लीजिए। क्या लिखा है कि Government of India Department of Atomic Energy, ठीक है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि Directorate of Construction Service and Estate Management, यही आपको जो फुल फॉर्म है जो D C S E M का यह फुल फॉर्म है। और इसी में इसी विभागों में ने आपको वैकेंसी निकल के आई है, ठीक है, जिसमें विक्रम साराभाई भवन या floor second floor north wing, ठीक है, अनुशक्ति नगर Mumbai, और आपको यह कोड है उसका दिया हुआ। तो इस तरह से इसमें वैकेंसी निकल के आई है। देखते हैं इसमें जो वैकेंसी में आपको कौन कौन से पोस्ट के लिए कितना वैकेंसी है और कितना एज मैक्सिमम है, कितना एज मिनिमम है, इस सभी वैकेंसी के बारे में इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है इस सभी के बारे में अच्छी तरह जानते हैं। चलिए, तो इस वैकेंसी के बारे में जानने से पहले इस वीडियो को लाइक कर ले, शेयर करें, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा लें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप इसका लाभ उठाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं, आप बारीकी से इसको समझिए। जो यह लास्ट डेट जो दिया हुआ है या रिसीव एप्लीकेशन आप जो ऑफलाइन भेजेंगे उसका एप्लीकेशन जो है ना ऑफलाइन ही फॉर्म यह है, जो इसमें उनतीस चार दो हज़ार बाईस तक यह आपको रिसीव आपको कर लेगा, ठीक है, फॉर्म का। तो इसमें आपको उनतीस चार दो हज़ार बाईस तक इस फॉर्म को फिलअप करके भेज देना है। उससे पहले यदि रिसीव हो जाता है तो आपको फॉर्म को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। और उसको बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ जो आप देखेंगे, यह जो आप देख पा रहे हैं इसमें है कि government of service to have a work force which reflected gender balance balance and women candidate are encouraged to apply। देखिए कह रहा है कि आपको समझिए कि इसे स्त्री और पुरुष दोनों को बैलेंस की वजह से सरकार आपको ध्यान देते हुए यह मैटर पर कि आपको फोकस किया है कि आपको स्त्री या पुरुष दोनों इसमें फॉर्म फिलअप कर सकता है, ठीक है, और उस स्त्री के लिए कुछ छूट भी आपको दिया गया है। चलिए नेक्स्ट हम लोग समझते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आप देखें कि यह इंपॉर्टेंट पॉइंट जो क्या है कि लास्ट जो है आपको उनतीस चार दो हज़ार बाईस से पहले जो स समय उसको फॉर्म फिलअप करके और उसको भेज देना है ताकि आपका फॉर्म रिसीव हो जाए। चलिए नेक्स्ट हम लोग समझते हैं कि आपको जो मिनिमम जो एज है, ठीक है, मिनिमम एज आपको अठारह वर्ष है, ठीक है, और मैक्सिमम एज वह आपको पोस्ट के हिसाब से उसको सब आपको नीचे आपको दिखाया गया है, जो उसके बारे में हम लोग समझेंगे। देखिए उनतीस चार दो हज़ार बाईस जो यह डेट दिया है, जो ही लास्ट डेट के बारे में करा है। चलिए तो हम लोग समझते हैं जो उनतीस चार दो हज़ार बाईस जो लास्ट डेट है उसी से आपको अठारह वर्ष से आपको एबव जो होना चाहिए एज, इसमें जो मिनिमम जो एज है अठारह वर्ष आपको, और मैक्सिमम एज आपको उसमें पोस्ट के हिसाब से उसमें पोस्ट के हिसाब से मैक्सिमम एज आपको दिया हुआ है, उसको हम लोग उसको समझेंगे। नीचे आपको देख देख लेते हैं कौन कौन से पोस्ट है। देखिए आपको यह जो पोस्ट देख रहे होंगे, ठीक है, इसके बारे में हम लोग समझते हैं यह पोस्ट जो क्या क्या है। जैसे देखिए टेक्निकल ऑफिसर के लिए या सिविल वाले के लिए यह आपको पोस्ट निकल के आई है, जिसमें आपको टोटल जो पोस्ट है, जो दो पोस्ट है, टोटल पोस्ट दो है, ठीक है। इसमें एस सी वाले और ओ बी सी के लिए यह एक एक पोस्ट है, ठीक है, जिसमें क्वालिफिकेशन जो दिया हुआ है, जो B E, B Tech, civil engineering, ठीक है, इस सभी में आपको जो होना चाहिए, जिसमें आपको जो साठ परसेंट मार्क्स उसको होना चाहिए, साठ परसेंट मार्क्स से वो आपको होना चाहिए, वो पास होना चाहिए। और इसमें एज जो दिया है, जैसे अठारह वर्ष तो आपको न्यूनतम बताया है, ठीक है, और उसको बाद आपको मैक्सिमम जो आप देख रहे हैं, जो मिनिमम आपको अठारह वर्ष और मैक्सिमम जो देख रहे हैं कि एस सी एस सी के लिए चालीस वर्ष, ठीक है, एस टी के लिए आपको एलिजिबल नहीं है इस पोस्ट के लिए, ओ बी सी के लिए जो आप देख रहे हैं कि आपको अड़तीस वर्ष, उसके बाद आप यहाँ देखिए कि ई डब्ल्यू एस के लिए आपको एलिजिबल नहीं है इस पोस्ट के लिए, और उसके बाद अदर के लिए नहीं है, मतलब इस ओ बी सी और एस सी के लिए है, जिसमें ओ बी सी को अड़तीस वर्ष तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, एस सी के लिए चालीस वर्ष तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, हम लोग उस पर आपको ध्यान देना है। जैसे कि आपको उसी तरह से सेम जो है ना, सेम आप जो पोस्ट देख लीजिए कि सेम पोस्ट क्या है उसके बारे में हम लोग समझते हैं सेम पोस्ट के बारे में। जैसे टेक्निकल ऑफिसर मैकेनिकल के बारे में यह आपको है, ठीक है, जिसमें जो सेम आपको जो कंडीशन है, जो क्वालिफिकेशन है और एज जो है ना उसी तरह से आपको जो दिया हुआ है, जो ओ बी सी के लिए अड़तीस दिया हुआ है, ठीक है, और आपको जो देख रहे हैं कि दो इसमें एक पोस्टिंग है जो ओ बी सी के लिए ही यह पोस्ट आपको निकल के आई है। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं, जो नेक्स्ट आपको जो समझेंगे उसके बारे में हम लोग समझते हैं। नेक्स्ट देखिए इसमें जो है ना आपको फिर आपको यहाँ जो देख लीजिए जो diploma वाले के लिए है, ठीक है, diploma वाले के लिए यह पोस्ट है जो साइंटिफिक असिस्टेंट बी के लिए आपको है यह पोस्ट, और इसमें छः पोस्ट है, ठीक है, इसमें छः पोस्ट है, जिसमें आप जो देख रहे हैं कि अलग अलग पोस्ट के लिए है, जिसमें जो आप देखिए कि मैक्सिमम जो एज जो होगा एस टी के लिए पैंतीस वर्ष, और उसको बाद आपको ओ बी सी के लिए तैंतीस, ठीक है, और ई बी सी के लिए तीस और अदर के लिए जो आप देख रहे हैं कि तीस। तो इस तरह से आपको पोस्ट में आपको छूट भेट रहा है एज में। और उसके बाद यह जो क्वालिफिकेशन जो देख रहे हैं कि diploma में सिविल इंजीनियरिंग आपको होना चाहिए और सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ। और उसको बाद करा है कि two year after H S C, जो आपको टू ईयर जो होना चाहिए, थ्री ईयर आफ्टर, जो थ्री ईयर वाले या टू ईयर वाले भी आप इसमें diploma वाले भर सकते हैं। जो diploma थ्री ईयर के भी होता है और टू ईयर के भी होता है। जो मैट्रिक पर आपको करता है, मैट्रिक पर करता है तो तीन टू थ्री ईयर होता है, और I S C पे करता है तो वह टू ईयर होता है, या I T I पर से करता है तो टू ईयर होता है। तो ये सभी आपको इस तरह से दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट हम लोग समझते हैं। वह नेक्स्ट जो आप देख रहे हैं तो इस तरह से सभी जो है ना आपको यह diploma वाले के लिए पोस्ट है। अब हम लोग इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं, I T I वाले के लिए जो पोस्ट है उसको हम लोग देखते हैं। I T I वाले पोस्ट के लिए हम लोग देखते हैं कि कौन कौन से पोस्ट है I T I वाले के लिए। देखिए I T I वाले के लिए पोस्ट में आ गया है जैसे प्लम्बिंग, ठीक है, प्लम्बिंग Technician/B की पोस्ट है यह, और इसमें चार पोस्ट है, ठीक है, इसमें चार पोस्ट है जो आप देख रहे हैं। और इसमें एस टी के लिए एक पोस्ट दिया हुआ है, ठीक है, ओ बी सी के लिए आपको दो, ठीक है, ओ बी सी के लिए दो, और उसके बाद अदर के लिए आपको वन दिया हुआ है। और यहाँ जो आप देख पा रहे हैं कि यह क्या है कि मिनिमम जो सिक्सटी परसेंट मार्क्स, यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान योग्य बातें हैं कि उस पर आप ध्यान दीजिए कि minimum sixty percent marks in S S C with science and maths, मतलब साथ में साइंस और मैथ आपको होना चाहिए, ठीक है। जो मैट्रिक आप किए हुए हैं तो उसमें साइंस और मैथ आपको होना चाहिए और सिक्सटी परसेंट से पास होना चाहिए, plus trade certificate in plumbing, तो प्लम्बिंग पोस्ट के लिए है जो Technician/B है, और प्लम्बिंग में आपको I T I होना चाहिए, ट्रेड सर्टिफिकेट, ठीक है। तो इस तरह से तभी आप इस फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जिसमें एस सी के लिए नहीं है, ठीक है, और एस टी के लिए तीस वर्ष आपको है इसमें लेवल, और ओ बी सी के लिए अट्ठाईस वर्ष, ठीक है, ई डब्ल्यू के लिए नहीं है लेवल, और उसके बाद अदर के लिए पच्चीस वर्ष। तो इस तरह से आपको एज भी दिया हुआ है, इसमें छूट दिया है, ठीक है, प्लम्बिंग के लिए है। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं जो आप देखेंगे इंपॉर्टेंट जो नेक्स्ट पोस्ट के लिए, आप देखिए यहाँ उसी तरह से कारपेंट्री के लिए भी दिया हुआ है, उसी तरह से कारपेंट्री के लिए दिया हुआ है, उसी तरह से आपको फीटर के लिए दिया हुआ है। जो फीटर के लिए आप देखेंगे, ठीक है, Technician/B के लिए इसमें दो पोस्ट दिया हुआ है, ठीक है, इसमें दो पोस्ट दिया हुआ है फीटर के लिए। उसमें आपको जो ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस और ई डब्ल्यू एस के लिए और ओ बी सी के लिए यह आपको पोस्ट दिया हुआ है। इसमें सेम कंडीशन है जो मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स और S S C S S C जो है साइंस और मैथ से होना चाहिए, और ट्रेड सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए और फिटर से, ठीक है। तो इस तरह से आपको यह आपको पोस्ट के लिए फिटर का आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, उसको समझिए। देखिए नेक्स्ट है आपको पोस्ट जो आप सिमिलरली उसी सेम जो आप देख रहे हैं और सेम आपको समझिए कि जिस ट्रेड से है सर्टिफिकेट आप उसी ट्रेड वाले भर सकता है। और साठ सिक्सटी परसेंट सभी में एस एस सी होना चाहिए, मैट्रिक में सिक्सटी परसेंट मैथ और साइंस से साथ में होना चाहिए। चलिए उसको बाद है कि आपको जो क्वालिफिकेशन में देख लेते हैं, जो इसमें नीचे इम्पोर्टेंट कुछ दिया है उसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। जैसे यहाँ देखिए यह क्या करा है कि candidate should meet any of following requirement as regard trade certificate, जिसमें आपको एन टी सी जो I T I जो किया हुआ है, जो नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, उसका I T I pass out जो टू ईयर ड्यूरेशन, जो वन पोस्ट के लिए जो टू ईयर ड्यूरेशन, या आपको N A C the two year duration under apprenticeship training scheme, यदि अप्रेंटिस किए हुए हैं तो उसमें भर सकते हैं। या इसमें फिर करा है वन ईयर जो पोस्ट के लिए one year duration plus one work experience after the completion of course, जो इसमें क्या करा है कि आपको यह वन ईयर वाले जो ट्रेड है उसके लिए वन ईयर आपको क्या होना चाहिए कि एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, वन ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तभी उसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, वन ईयर एक्सपीरियंस। और नीचे करा है कि या आप समझिए कि इसे सर्टिफिकेट आपको होना चाहिए वन ईयर वन ईयर वाले, लेकिन उसके साथ में एन ए सी और प्लस में आप जो देख रहे हैं कि one year duration of apprenticeship, apprenticeship या आपको एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, ठीक है, तभी उसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। चलिए इंपॉर्टेंट पॉइंट पे नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या करा है उसके बारे में हम लोग समझते हैं। देखिए अब देखिए इसमें जो है ना आपको समझिए कि इसे I T वाले के लिए अधिक लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए I T वाले के लिए हम जल्दी में हम लोग समझ लेते हैं कि क्या आपको समझिए कि इसे दिया है उसमें आ, क्या क्या इंपॉर्टेंट दिया है उसके बारे में हम लोग समझते हैं I T वाले के लिए, ठीक है। जो सब्जेक्ट जो है उसमें आ, कौन कौन सब्जेक्ट जो प्रश्न पूछने वाले हैं ये तो आपको समझिए कि इसे देखिए इसमें है B.tech diploma वाले के लिए है, और यह B.tech diploma वाले के बाद आप यहाँ जो देखेंगे जो I T I वाले के लिए यहाँ नीचे आपको दिया हुआ है, तो I T I वाले के लिए समझते हैं, ठीक है, I T I वाले के लिए जो क्या दिया है उसके बारे में, ठीक है, I T I वाले के लिए बारे में समझते हैं। देखिए I T I वाले के लिए ऊपर ही आपको होगा, जिसमें यहाँ जो आप देखेंगे यह यही है I T वाले के लिए, ठीक है। ऊपर है आपको diploma B.tech वाले के लिए है, ठीक है, और जो यहाँ I T वाले के लिए इसके साथ में दे दिया है, ठीक है, यही है I T वाले के लिए। देखिए गौर करेंगे, इसमें जो है ना आपको सिलेक्शन प्रोसेस प्रोसीजर दिया हुआ है। इसमें आप समझिए कि क्या किस तरह से है। आपको जो पहला जो टेस्ट होने वाला है उस पर आप ध्यान दीजिए कि पहला स्टेज है प्राइमरी टेस्ट, ठीक है, प्राइमरी टेस्ट दिया हुआ है और उसमें test will be common for all disciplines and constant of fifty multi choice. देखिए पचास क्वेश्चन आपको पूछेगा, ठीक है, जिसमें एक घंटा का आपको समय देगा, ठीक है, जिसमें उसमें एक घंटा के जो पचास क्वेश्चन होगा उसमें मैथ से बीस क्वेश्चन, साइंस से आपको पच्चीस बीस क्वेश्चन और जनरल जनरल अवेयरनेस से दस क्वेश्चन आपको रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको फर्स्ट स्टेज में है जो क्वेश्चन जो एग्जाम होगा वह फर्स्ट स्टेज में होगा। नेक्स्ट जो हम लोग समझते हैं जिसमें आपको तीन मार्क्स, ठीक है, तीन मार्क्स जो मार्किंग स्कीम जो है तीन marks will be award for each correct answer, जो तीन मार्क्स आपको करेक्ट आंसर दिया जाएगा तीन मार्क्स, और यदि एक क्वेश्चन पे तीन मार्क्स दिया जाएगा और यदि आपको एक क्वेश्चन गलत होता है तो उसमें एक मार्क्स काट लिया जाएगा, सही में से एक मार्क्स काट लिया जाएगा। तो इस तरह से आपको जो दिया हुआ है। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं कि उसके बारे में आप समझिए, नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसके बारे में समझिए। देखिए नेक्स्ट पॉइंट यह है कि आपको यह समझ लीजिए कि सेकेंड स्टेज में जो है वह देख लीजिए। सेकेंड स्टेज में है एडवांस टेस्ट। देखिए इसमें है कि आपको पचास क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, और दो घंटा आपको समय देगा। तो जो टेट से यदि आप उसमें एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, जैसे I T I वाले के लिए ही, तो टेट से पचास क्वेश्चन रहेगा और दो घंटा उसको समय देगा, ठीक है। और उसी सेम जो होगा, जो तीन मार्क्स जो होगा आपको एक क्वेश्चन पर दिया जाएगा और यदि एक क्वेश्चन गलत होता है तो एक मार्क्स काट लिया जाता है सही में से। तो इस तरह से आपको यह क्वेश्चन को आपको देने वाले हैं, जिसमें आपको जो दिया गया है कि तीस मार्क्स जो है ना जनरल जो कैटेगरी के लिए तीस मार्क्स एबव आना चाहिए, ठीक है, इसमें जो दिया हुआ है। चलिए नेक्स्ट हम लोग समझते हैं पॉइंट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके बारे में। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है उसके बारे में हम लोग समझते हैं, जो एस सी एस टी के लिए तो पहले ही बता चुके हैं एज के बारे में, और उसको बाद इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है उसके बारे में हम लोग समझते हैं। इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है उसके बारे में देखिए, इम्पोर्टेंट पॉइंट जो आपको नीचे देख लेते हैं, इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या कर रहा है, ठीक है, और इम्पोर्टेंट पॉइंट के बारे में हम लोग समझते हैं। इम्पोर्टेंट पॉइंट देखिए, इम्पोर्टेंट पॉइंट जो क्या कर रहा है, देखिए यह आपको फॉर्म आ गया, ठीक है, और यह फॉर्म आ गया आपको समझिए कि इस फॉर्म फिलअप करने के लिए इसी फॉर्म फॉर्मेट पे आप फॉर्म फिलअप करके, ठीक है, और उसके बाद यहाँ जो आप देख रहे हैं कि यहाँ क्या है कि पासपोर्ट साइज आपको फोटो देना है और उसके बाद यह सभी को भरकर और उसके बाद आपको भेज देना है, ठीक है, जिस भेज देना है इस फॉर्म पे आपको समझिए कि अच्छी तरह उसको फॉर्म फिलअप करके भेज देना है। चलिए, तो वीडियो लंबा नहीं हो, आप इसको नोटिफिकेशन को अच्छी तरह देख भी लेंगे। चलिए मेरे प्रिय दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कर ले, शेयर कर, सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए और आप इसका लाभ उठाए। Bye bye, take care.